सलाम अलेकुम एवरीवन, मैं हूँ मुहमद तलहा और आप लोग देख रहे हैं तला स्पेस अकैडमी इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं मैट्रिक क्लास का 6th लेक्चर जिसमें हम लोग continue कर रहे हैं हमारा चेप्टर नमबर 3 जो कहे है kinematics of linear motion और बहुत ही important topics हैं आज जो हम cover करने वाले हैं क्योंकि आगे वो हमेशा काम में आएंगे और वो topic है displacement, speed, velocity and acceleration तो start करते हैं with the definition of displacement देखो displacement को हम दो तरीकों से define कर सकते हैं displacement is the shortest distance between two points और displacement is the distance covered by a body in a particular direction यानि कि अगरेसी definition से देखो तो distance जो है जिससे एक particular direction में cover किया जाता है तो वो displacement क्याला आता है और उसी distance यानि कि displacement की खास बात है कि उसमें direction change नहीं होती यानि कि वो distance हमेशा particular direction में cover होता है तो जो भी distance एक particular direction में cover होता है उसी को कहते हैं displacement और अगर हम suppose करें एक example देखें जिसमें एक body जा रही है from point A to point B तो तीन path हैं जो follow कर सकती है पहला हो सकता है path 1, दूसरा path number 2 और तीसरा होगा path number 3 तो अगर इन तीनों रास्तों को आप देखो तो इन में से जो सबसे छोटा रास्ता है वो है path number 2 और यही रास्ता कहलाएगा displacement एक और खास बात है वो यह है कि इस path के अंदर direction चेंज नहीं हो रही है तो जैसे के definition में बताया था कि यह जो distance होता है वो particular direction में cover होता है और दो points के दर्मियान का shortest यानि के minimum distance होता है तो उसी को हम कहते है displacement तो displacement का nature क्या है देखो मैंने क्यूंकि बताया कि displacement एक particular direction में cover होती है तो याद रखो it is a vector quantity और vector quantity से क्या मुराद है vector quantity से मुराद यह है कि इसको show करने के लिए हमें direction लाजमी बतानी पड़ेगे symbols क्या क्या है तो displacement का जो सबसे जादा common symbol है वो s होता है लेकिन vector का sign उसके उपर लगाया जाता है वे arrowhead लगाया जाता है ठीक है बाकि हम इसको r से show कर सकते हैं x से show कर सकते हैं d से show कर सकते हैं x से show कर सकते हैं तो बहुत सारे symbols हैं फिर अगर इसका unit देखना है तो इसका unit meter है क्योंकि length का या distance का जो SI unit है वो meter है तो इसका भी जो SI unit है वो meter ही होगा उसके बाद बारी आती है speed की तो speed बहुत common सा word है अक्सर आप लोगोंने सुना होगा कि अगर कोई body बहुत तेज ट्रेवल कर रही होती है तो उसे कहते हैं इसकी speed जादा है यानि कि speed का जो तालुक है वो तेजी से है यानि कि एक body अगर जल्दी-जल्दी फासला तेए कर रही है तो हम कहेंगे इसकी speed ज्यादा है तो particular definition देख लो particular definition यह है कि the distance covered by a body in unit time is known as speed यानि कोई body जो फासला तेए करती है unit time में unit time यानि कि 1 second के अंदर उसे उसकी speed कहा जाता है मिसाल के तौर पे एक body 5 second के अंदर 10 meter का फासला तेए कर रही है तो अगर आपसे पूछा जाए कि 1 second में कितना फासला हुआ तो याद रखो 1 second के अंदर फासला हुआ 2 meters तो अगर कभी भी इसकी speed बताए जाएगी तो क्या बताए जाएगा कि यह हर 1 second के अंदर 2 meter का फासला तेए करती है और यही 2 meter per second उस body की speed कैलाएगी जैसे मिसाल के तौर पर श्यव अक्तर की जो fastest ball थी उसकी speed थी 100 miles per hour यानि कि वो जो ball है वो हर hour में अगर वो चले अगर वो एक hour तक का distance एक hour तक का time में चलती रहे तो वो कितना distance कवर करेगी वो distance कवर करेगी 100 miles का तो इससे हम उसकी speed को पता कर सकते है तो क्योंके speed के formula के अंदर आ रहा है distance और फिर upon में आ रहा है time तो इसका formula हो जाएगा speed is equal to distance upon time और distance को generally show किया जाता है s से time का symbol होता है t और speed का symbol होता है v तो इसका formula हो जाएगा v is equal to s upon t nature तो सीधा साधा सा है क्योंके इसके formula में distance आ रहा है time आ रहा है और क्योंके दोनों ही scalar quantities हैं तो इसका मतलब यह है कि speed है वो भी है कि scalar quantity होगी किसी भी direction में हो सकती है क्या unit बनेगा formula को देखो तो अगर formula को हम देखें तो formula में उपर आ रहा है distance upon में आ रहा है time तो distance या displacement उसका unit होता है meter और time का unit होता है second तो इसका unit भी हो जाएगा meter per second तो कोई body unit time में कितना distance cover करती है वो उसकी speed कहलाती है तो उसके बाद बारी आती है velocity को समझ देखो जैसे distance है बिल्कुल इसी तरीके से speed और velocity है speed में कोई particular direction नहीं होती लेकिन velocity की एक particular direction होती है तो definition देख लो सबसे पहले the rate of change of displacement is known as velocity yeah the rate of change of position with respect to time is known as velocity यानि के distance हमने कहा था कितना distance cover हो रहा है पर unit time but अब हम कह रहे है कि unit time के अंदर कितना displacement cover हो रहा है यानि कि body अपनी direction को change नहीं कर रही और वो एक point से दूसरे point के minimum distance travel कर रही है जिसको हम कहते है displacement तो कोई body एक second के अंदर यानि कि unit time के अंदर कितना displacement cover करती है वो जाहिर करता है उसकी velocity को तो formula देख लो velocity का velocity का formula में उपर आ रहा है displacement और नीचे आ रहा है time तो displacement को हम show करते है s और उपर आ जाता है arrowhead और divide by time तो अगर आप इसका formula बनाओगे तो यह हो जाएगा v is equal to s upon t यानि कि अगर देखा जाए तो सिवाए arrowhead के speed के और velocity के formula में कोई खास फर्क नहीं है तो मैंने बताया था पहले ही कि जो velocity है और जो speed है उसमें difference है तो सिर्फ और सिर्फ उसके nature का velocity एक vector quantity है और जो speed थी वो एक scalar quantity थी unit क्या बनेगा तो देख लो displacement को measure किया था meter में time को measure किया है second में तो इसका unit हो जाएगा meter per second तो दो type की velocity होती है पहली velocity कहलाती है uniform velocity और दूसरी velocity कहलाती है variable velocity तो इन दोनों को बारी-बारी समझते हैं पहली जो velocity है uniform velocity वो नाम से जाहिर है uniform यानिके एक जैसी हालत अगर एक जैसी हालत है तो इसका मतलब क्या अगर कोई body equal displacement कवर करती है equal interval of time में तो उसकी velocity कहलाएगी uniform velocity क्योंकि उसकी throughout जो velocity है वो change नहीं हो रही दूसरी type की velocity का नाम बताया है variable velocity तो variable velocity अगर है तो देख लो variable यानिके change होना able मतलब काबल तो variable जो change हो सके जो change होने काबल है उसे कहते हैं variable तो अगर कोई body कवर कर रही है जगा से दूसरी जगा का distance और उसकी velocity लगाता है चेंज हो रही है तो ऐसी velocity कहलाएगी variable velocity यानिके when a body covers unequal distances or displacements in equal interval of time then it is called variable velocity यानिके unequal distance कवर हो रहा है equal intervals of time में तो इस तरह से हम measure कर सकते हैं uniform velocity को और variable velocity को uniform जो एक जैसी रहे और variable velocity वो velocity जो के change होती रहे पिर चलते हैं हमारे आज के आखरी topic के तरफ और वो है acceleration तो जैसे के नाम से जाहिर है आप लोगों ने acceleration का word accelerator के साथ सुना होगा गाड़ियों में accelerator का क्या काम होता है जब भी पूछा जाए तो easily सब जानते हैं कि accelerator के दो काम होते है speed को या velocity को increase करना या speed या velocity को decrease करना generally तो हम speed ही कहते हैं लेकिन actually acceleration क्या है velocity का बढ़ना या कम होना with respect to time यानि कि कोई body unit time में अपनी velocity को कितना change करती है चाहे वो बढ़ाए या कम करे उस चीज को कहते हैं acceleration rate of change of velocity in unit time is called acceleration यानि कि कोई body unit time में कितना अपनी velocity को change कर लेती है वो उस body का acceleration कहलाता है तो acceleration का अगा formula देखा जाए acceleration है change of velocity divide by time तो change of velocity को हम शो करते है delta v से और जो time है उसको हम शो करते है t से और acceleration का symbol है small a तो याद रखो a बराबर आजाएगा delta v अपन t और क्योंके इसके formula में आ रहा है velocity तो acceleration एक vector quantity है जिसकी एक particular direction होती है और इसके formula से unit बनाना चाहो तो उपर आ रहा है velocity अपन में आ रहा है time velocity का unit meter per second और time का unit second तो इसका unit हो जाएगा meter per second per second यानि के meter per second square या meter per square second भी कह सकते है तो जिस तरह से velocity की दो types थी acceleration की भी दो types है पहले कहलाती है uniform acceleration और दूसरी कहलाती है variable acceleration अगर velocity में change एक जैसा आ रहा हो time के लिहाज से यानि के हर second में velocity बढ़ रही है या कम हो रही है तो एक खास amount में बढ़ रही है या कम हो रही है तो इस किसम के acceleration को कहा जाता है uniform acceleration जैसे के acceleration due to gravity होता है 9.8 meter per second square यानि के जब भी कोई body गिरती है अर्थ की तरफ तो उसका जो velocity है वो हर second में 9.8 बढ़ जाती है 9.8 9.8 बढ़ती रहती है यानि के हर second के अंदर बढ़ने वाली velocity का amount equal है ये कहलाता है uniform acceleration दूसरे टाइप के acceleration जो बहुत common है वो कहलाता है variable acceleration अगर कोई body अपनी velocity को कभी ज्यादा change कर रही है कभी कम change कर रही है यानि के हर second के अंदर जो velocity की तबदीली आ रही है वो एक जैसे नहीं आ रही बलकि वो अलग-अलग हो रही है कभी ज्यादा कभी कम तो इस किसम की जो acceleration है वो कहलाएगी variable acceleration तो that's it आज की lecture में हमने यही सब कवर करना था हमने displacement देखा, velocity देखा acceleration देखा, जो भी confusions हैं उन्हें दूर करने का time है, comments में पूछ सकते हो इंशालला reply करूँगा आज के लिए फिराल इतना ही है, अगली lecture में मिलेंगे, अलाफिस